मंझरिया गाँव में दो भाइयों ने किया 200 पौधारोपण। मंझरिया गाँव में सेवानिवृत्त प्राचार्य कृष्ण कुमार पाठक एवं उनके बड़े भाई बजेंद्र पाठक ने संयुक्त रूप से पौधारोपण किया। श्री पाठक ने बताया कि प्रत्येक व्यक्ति को अपने जीवन में कम से कम एक पौधा निश्चित लगाना चाहिए। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से पौधा लगाने से पर्यावरण स्वच्छ रहता है तथा प्रकृति संतुलित रहती है। बजेंद्र पाठक ने बताया कि पेड़ पौधों से हमें स्वच्छ वायु, फल, छाया इत्यादि मिलता है, इसीलिए हमें पौधा लगाना चाहिए तथा अपने परिवार के सदस्यों की भांति उसकी देखभाल करनी चाहिए। दोनों भाइयों ने करीब करीब 200 पौधों को लगाया। इन्होंने समाज को एक संदेश दिया है कि पेड़ अवश्य लगाएँ और उस पेड़ को अपने पुत्र की भांति देखभाल करें।
मंझला भैया से लगौनी है पहले बड़का भैया नहीं है। आ लड़का लोग पेड़ पौधा हर व्यक्ति के जीवन में खुशहाली लाता है। पेड़ जो है यदि फलदार है तो फल देता है, यदि फलदार नहीं है तभी वो अपने छाया से किसी को अलग नहीं हटाता है। इसलिए पेड़ जो है लगाना बहुत ही आवश्यक है। यह हम लोगों के ऋषि महर्षि बताए हैं कि हमेशा पेड़ लगाना, उसकी रक्षा करना और उससे फल प्राप्त करना, यह उन लोगों के द्वारा ही बताया गया है। आज के आधुनिक युग में पर्यावरण जो है बहुत ही दूषित हो रहा है, जिससे पौधा लगाना बहुत ही आवश्यक है, जो हमारे जीवन में उपयोगी है। जैसे उसका प्रदूषण हमारे जीवन में जो आता है वह दूर हो जाएगा। इसलिए पेड़ पौधा लगाना बहुत ही ज़रूरी है। यदि फलदार पौधा है तो सबसे उत्तम है, नहीं फलदार है तभी बहुत उत्तम है। और आर्थिक दृष्टि से भी यदि हम पेड़ पौधा लगाते हैं तो भविष्य में जो है वह हमारे बाल बच्चों के लिए भी बहुत ही उपयोगी साबित हो सकता है।